नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। Vrat Vidhi Upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। निर्जला एकादशी आ रही है, साल की बहुत बड़ी एकादशी है, बहुत ही ज़्यादा पुण्यफलदायी। अगर पूरे साल भर एक भी एकादशी नहीं कर पाते हैं तो निर्जला एकादशी की व्रत करने से साल भर के एकादशी की पुण्यफल की प्राप्ति होती है। ठीक है, अब क्वेश्चन बहुत सारा आता है, ध्यान से सुन लीजिएगा। और साथ साथ में आप लोगों को हर एकादशी का पूजा विधि मैं शेयर करती हूँ, तो आप लोग पूजा विधि भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो आज की वीडियो बहुत खास है, पूरा वीडियो सुन लीजिए, बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि कौन-कौन एकादशी की व्रत कर सकते हैं, संकल्प कैसे लेना है, कितने व्रत करना है, संकल्प कैसे लेना चाहिए, संकल्प लेना है या नहीं लेना है, पीरियड्स में व्रत रखना है या नहीं, दसवीं के नियम क्या-क्या होता है, एकादशी का क्या नियम रहता है, द्वादशी के दिन क्या नियम होता है, पारण कैसे करें, दान क्या-क्या करें, कथा कब सुने, जागरण करे या नहीं करे, नहीं कर पाते हैं तो क्या करना चाहिए, कौन से एकादशी से व्रत शुरू करना चाहिए, कृष्ण पक्ष या शुक्ल पक्ष, कौन से एकादशी हमें करनी चाहिए, पूजा कितनी, अ, किन की करनी चाहिए, इत्यादि बहुत सारा क्वेश्चन आता है। और क्या खाए क्या ना खाए इत्यादि बहुत सारा रहता है। तो चलिए इन सभी बातों के ऊपर आज जो है ना हम विश्लेषण करेंगे, हम बात करेंगे और चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों बड़ी मेहनत से वीडियो बनाती हूँ, तो अगर पसंद आ जाती है तो प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आपका अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखिएगा और साथ साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी लोगों को पता चले एकादशी के व्रत का सही नियम। सबसे पहला क्वेश्चन, कौन-कौन एकादशी की व्रत कर सकते हैं? तो देखिए एकादशी की व्रत 12 साल से ऊपर के, अ, बच्चे से, 12 साल से नीचे के बच्चे जो होते हैं बालक स्वरूप होते हैं और वो एकादशी के सारे नियम मानने के जितने बड़े नहीं हुआ माना जाता है, इसीलिए 12 साल के बाद कोई भी इंसान, जीवित इंसान जो है ना ये, अ, एकादशी की व्रत कर सकते हैं। नारी, पुरुष, सुहागन, विधवा, कुमारी, कोई भी एकादशी की व्रत कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, संकल्प ले या ना ले? तो देखिए एकादशी के व्रत दो तरह से किया जाता है। एक, आप अपना कोई भी मनोकामना है, आपको पुत्र हो जाए, पुत्री की शादी हो जाए, अपना शादी हो जाए या घर हो जाए, प-, पढ़ाई लिखाई में कहीं चांस मिल जाए, जॉब मिल जाए, बहुत सारे मनोकामनाएं होती है। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर मनोकामना के वजह से एकादशी की व्रत शुरू करना चाहते हैं तो आपको संकल्प लेनी है। संकल्प लेना है, कितनी व्रत रखने हैं, क्यों व्रत रख रहे हैं, आपका मनोकामना भगवान जल्दी से जल्दी पूरा करे, इस तरह से संकल्प लेने का मेथड भी किसी दिन, अ, आगे चल के बताऊंगी। और इस तरह से संकल्प आपको लेना चाहिए। और अगर आप निसंकल्प भी पूजन कर सकते हैं, इस केस में क्या होता है, आप एकादशी की व्रत करना चाहते हैं, अपने और अपनों का भलाई के लिए करना चाहते हैं, और जितने दिन आपका शरीर चलता है, जितने दिन आप कर सकते हैं, उतने दिन के लिए आप एकादशी के व्रत का नियम लेते हैं। कोई अलग से मनोकामना नहीं है, बिना मनोकामना का ही आप भगवान श्री विष्णु नारायण का इस विशेष व्रत का पूजन अर्चन करना चाहते हैं। इस केस में आपको संकल्प नहीं मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
दूसरा है कितना व्रत करें। तो पहले ही मैंने बताया, अगर आप संकल्प ले रहे हैं तो आप साल भर का संकल्प ले सकते हैं कि महीने, साल में जो भी चौबीस और दो एक्स्ट्रा पुरुषोत्तम मास का जो एक्स्ट्रा रहता है अधिक मास का, तो छब्बीस एकादशियाँ कर करेंगे। या मेन जो एकादशी अगर कोई एक ही एकादशी करना चाहते हैं, जैसे जो विशेष एकादशियाँ होता है, देवउठनी एकादशी और साथ साथ में उत्पन्न एकादशी, निर्जला एकादशी, साल के कुछ एकादशियाँ हैं जो बहुत बड़ी एकादशी है, उनका भी संकल्प आप ले सकते हैं। पर संकल्प जब आप शुरू करेंगे एकादशी तो कम से कम आपको साल भर का पूरा एकादशी, सारी एकादशी करनी चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन आता है कि संकल्प कैसे ले। तो देखिए, हाथ में थोड़ी सी तिल, जल और फूल ले लीजिए, एक रुपया का कॉइन ले लीजिए, आप चाहे तो एक सुपारी भी रख सकते हैं। संकल्प चावल से किया जाता है, पर एकादशी के दिन चावल का यूज़ नहीं होती है, इसीलिए आप जो है ना तिल से, जल से, फूल से, एक रुपया का सिक्का या सुपारी से संकल्प ले सकते हैं। आप चाहे तो श्रीफल से भी संकल्प ले सकते हैं, ठीक है। अपना नाम, गोत्र, स्थान, काल, पात्र आपको बताना है, आप कौन पूजा कर रहे हैं, कहाँ से कर रहे हैं। आपका गोत्र आपको ससुराल वाले का ही लेनी है, मायके वाले का नहीं लेना है, क्योंकि शादी के बाद सभी लड़कियों का गोत्र चेंज हो जाता है और जो पति का गोत्र है वही आपका गोत्र है, ठीक है। तो ये गोत्र बताना है और इसके बाद बोलना है कि आप, मैं इस मनोकामना पूर्ति हेतु संकल्प कर रही हूँ या कर रहा हूँ, आप कृपया मेरा पूजा स्वीकार करें, मुझे आशीर्वाद करें और मेरे मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरा करें। तो इस तरह से संकल्प लिया जाता है। और जिस दिन पूजा कंप्लीट होता है तो उस दिन भी इसी तरह से हाथ में फूल, जल, तिल लेके कि हे भगवान, मैंने अपनी यथासाध्य अपना परिश्रम करके जी जैसे भी हम, मैं मुझसे हो पाया उस तरह से करके मैंने आपका सभी व्रत कंप्लीट किया है, आप कृपया मेरा सभी प्रकार का मनोकामनाएं पूर्ण करें। इस तरह से संकल्प को समाप्त भी किया जाता है, ठीक है। पीरियड्स के समय व्रत रखे या ना रखे, तो देखिए एकादशी के व्रत किसी भी वजह से तोड़ना नहीं चाहिए। आप पूजा नहीं कर सकते, माला जप या कथा पाठ नहीं कर सकते, कोई और कथा पाठ कर रहे हैं या यूट्यूब में लगा के आप सुन सकते हैं। माला जप खुद नहीं कर सकते, मन ही मन कर सकते, माला को छूना नहीं है। भगवान का डायरेक्ट पूजा आप नहीं कर सकते, यानी कि पानी चढ़ाना, फल भोग चढ़ाना या उनको स्नान अभिषेक करना नहीं कर सकते हैं, कोई और आपके लिए कर सकता है, या आप मन ही मन जो है ना भगवान का मानसिक सेवा दीजिए। पर व्रत का जो नियम है, जो आपका खान पीन का नियम है, वो सारा चीज़ें आपको मानना पड़ता है। इसके बाद आता है दसवीं के नियम क्या होता है। तो देखिए एकादशी जो होता है ना बहुत कठिन व्रत माना जाता है और सर्वश्रेष्ठ व्रत माना जाता है। ये एकादशी की व्रत जो है ना दसवीं के दिन से शुरू हो जाता है, दसवीं, एकादशी और द्वादशी, तीन दिन की व्रत होता है। तीन दिन आपको बिना खाना पीने रहना है, ऐसा कुछ नहीं, चीज़ों को समझिए अच्छी तरह से, तीन दिन में हमें क्या क्या करना है। दसवीं के दिन का नियम क्या होता है कि सूर्यास्त के बाद कोई भी अन्न ग्रहण नहीं करनी है, क्योंकि सूर्यास्त के बाद जो अन्न ग्रहण करेंगे वो आपके पेट में रह जाता है और एकादशी के दिन भी आपके पेट में चावल या कोई भी अन्न रहता है तो वो शुद्ध नहीं माना जाता, इसीलिए अन्न ग्रहण नहीं करना है। सूर्यास्त के बाद आप जो है जल, फल, जूस इत्यादि ले सकते हैं। ये हजम हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो ये आप ले सकते हैं। दसवीं के दिन कोई भी आ, मतलब ब्रह्मचारी का व्रत का पालन करना चाहिए, किसी भी के साथ भी फिजिकल रिलेशन में नहीं रहना है और साथ साथ में आपको भूमि शयन भी करना है। जितना हो सके श्री हरि विष्णु जी के नाम मनी मन स्मरण करते रहे ताकि मन का भी शुद्धिकरण साथ साथ में होता रहे। तो ये रहा हमारा दसवीं का नियम। दसवीं का दिन भी आपको प्याज लहसुन वगैरह नॉनवेज नहीं खाना है, क्योंकि ये चीज़ें भी पेट में रह जाते हैं तो फिर एकादशी की व्रत का कोई भी फल नहीं मिल पाता है। इसके बाद आता है एकादशी का नियम। तो एकादशी का नियम, सुबह सुबह उठिए, घर साफ सफाई कर लीजिए, भगवान श्री विष्णु नारायण का सिंपल सा पूजा कीजिए, कथा जरूर पढ़नी चाहिए, कथा पढ़िए, आरती इत्यादि कीजिए। हर पूजा में कुछ ना कुछ विशेष रहता है। पूजा विधि मैं शेयर करती हूँ, उस पूजा विधि को आप एक बार देख लीजिएगा, आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद एकादशी के दिन रात्रि जागरण का नियम बताया गया है। अगर जागरण पूरा नहीं कर पाते हैं तो कम से कम रात की बारह बजे तक आप जागिए। रात की बारह बजे तक जागना मतलब टीवी या मोबाइल देख के नहीं, आप उस टाइम पे कोई माला जप कर सकते हैं, नाम जप, सहस्त्र नाम सुन सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा एनर्जी नहीं है कुछ करने का तो आप मोबाइल में कुछ लगाकर सुन भी सकते हैं। तो आपको जो भी टाइम देना है, वो टाइम जो यूज़ करना है वो भगवान श्री विष्णु नारायण का नाम लेते हुए यूज़ करना है। किसी की बदनामी, निंदा, चुगली इत्यादि करना, किसी को छोटा करना, झगड़ा, कलह, क्लेश करने से व्रत टूट जाती है, व्रत का कोई फल नहीं मिलती है। इन बातों का विशेष आप ध्यान रखिएगा। द्वादशी का नियम क्या होता है कि सुबह सुबह उठना है, स्नान आदि करनी है। जिस चौकी में भगवान का पूजा आपने किया था उसी चौकी में भगवान श्री विष्णु नारायण का दोबारा पूजा करना है और भोग प्रसाद इत्यादि आप बना लीजिएगा। बनाने के बाद भगवान श्री विष्णु नारायण को पहले चढ़ाना है, फिर उसी भोग से, या आपने अगर निर्जला व्रत रखा है तो जो तुलसी दल युक्त जल भगवान को चढ़ाया जाता है या भगवान का जो चरण अमृत होता है जिसमें स्नान जल होता है वो पीकर पारण किया जाता है। ठीक है, और अगर आपने फलाहारी व्रत रखा है तो आप अगले दिन भगवान को जो भी भोग चढ़ाएंगे, खास करके द्वादशी के दिन चावल खाया जाता है तो आप चावल का खिचड़ी वगैरह बना सकते हैं। और जो भी बनाएंगे, नॉन वेज नहीं बनाना है, प्याज लहसुन नहीं देनी है, तो उन चीज़ों का खाकर आप पारण कर सकते हैं। दो टाइम अन्न ग्रहण करना होता है, तीन टाइम अन्न ग्रहण नहीं करनी होती है। ठीक है, तो या तो आप पूजा करके फिर एक बार अन्न ग्रहण कर लीजिए और एक बार रात को कीजिए, बीच में दोपहर को फल वगैरह खा लीजिएगा, तीन टाइम अन्न ग्रहण नहीं किया जाता है। ठीक है, और पारण का <clears throat> एक सबसे बड़ा नियम जो होता है वो है दान। दान कैसे करना है तो हर एकादशी में समय के अनुसार अलग अलग चीज़ें दान किया जाता है। जैसे कार्तिक माघ के समय बहुत ठंडा रहता है तो ठंडी चीज़ मतलब जैसे कंबल हो गया, स्वेटर वगैरह दान किया जाता है। गर्मी के टाइम पे सूती वस्त्र, जल, छाता, जूता इत्यादि दान किया जाता है। तो समय के हिसाब से और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको दान करनी है। कुछ ना कुछ दान सामग्री जरूर करनी है। ब्राह्मण भोजन कराना चाहिए, संभव नहीं है तो उनके लिए सूखा खाना निकाल के रखिए और जैसे ही आप बाहर जाते हो या मंदिर जाते हो या अपने जजमान के घर जाते हो तो आप उनको दान सामग्री दे के आ सकते हैं। दान घर पे आके कोई ग्रहण करे, इससे अच्छा मतलब इससे ज़्यादा पुण्य फल तब मिलता है जब आप कहीं जाके उनके सामने जाके दान करते हो।
गौ माता को इस दिन खाना खिलाना चाहिए। गौ माता के लिए अलग से रोटी एक बना लीजिएगा, गौ माता को जरूर खाना खिलाइए। और गौ माता को खाना खिलाना वैसे रोज़ ही अच्छा रहता है, ऐसा नहीं कि आज एकादशी है तो ही खिलाओ, द्वादशी है तो भी खिलाओ। एक विशेष नियम का ध्यान रखें, एकादशी के दिन, द्वादशी नहीं, एकादशी के दिन चावल का पंच रवि शस्य का व्यवहार नहीं होती है, ना खुद यूज़ किया जाता है ना किसी को दान किया जाता है। एकादशी के दिन आप फल दान कर सकते हैं, जल दान कर सकते हैं और कपड़े वस्त्र आदि दान कर सकते हैं, पैसे दान कर सकते हैं। द्वादशी के दिन आपको अन्न दान करना है, ठीक है। तो दान करने का समझ जाइए, अगर आपको अन्न दान करना है तो आप द्वादशी के दिन करेंगे, और अगर आपको फल, जल, जूता, छाता या कंबल इत्यादि दान करना है तो आप एकादशी के दिन और द्वादशी के दिन किसी भी दिन दान कर सकते हैं। इसके बाद आता है कथा में। कथा आपको जरूर सुननी है, जैसे जैसे समय मिलेगा पूजा के बाद कथा सुनना होता है। अगर सुबह समय नहीं है, ऑफिस जाने वाले हैं, तो आप शाम को घर आके हाथ पैर धो के कपड़े वपड़े चेंज कर लीजिए, भगवान विष्णु के सामने एक दीपक जलाइए और फिर बैठ के कथा सुन लीजिए या पढ़ लीजिए। जागरण का मैंने पहले ही बताया, अगर संभव है तो जागरण कीजिए, जरूर कीजिए, नहीं है तो कम से कम आप रात की बारह बजे तक सहस्त्र नाम सुनिए या एकादशी का व्रत कथा पढ़े या तो हरे राम हरे कृष्णा का नाम जप करें, लेकिन थोड़ा सा बारह बजे तक कम से कम जागने की कोशिश करें। कौन सी एकादशी से व्रत शुरू करनी है तो देखिए तीन बड़े एकादशी आती है साल भर में, तो उसमें से सबसे पहला जो आ रहा है अभी सामने वह है निर्जला एकादशी। आपका बिल्कुल मिस नहीं होना चाहिए अगर आप शुरू करना चाहते हैं। कई सारे क्वेश्चंस आए थे, अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो निर्जला एकादशी से ज़रूर शुरू करें। अगर आप इस वीडियो को बाद में देख रहे हैं, निर्जला एकादशी निकल चुकी है, तो आप उत्पन्न एकादशी, देव उठनी एकादशी से शुरू कर सकते हैं।
वैसे देखिए।
शुभ काम आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। कुछ नियम रहता है, जिस समय नया व्रत नहीं शुरू किया जाता है तो उस समय समय आपको वीडियोज़ अपडेट्स मिलती रहती है। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको अप टू डेट खबर मिलती रहे, ठीक है। तो आप जो है ना इन तीनों एकादशी से अपना नया व्रत शुरू कर सकते हैं। एक क्वेश्चन होता है कृष्ण पक्ष से शुक्ल पक्ष कौन सा एकादशी रखे, तो देखिए दोनों एकादशी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। ऐसा कुछ नहीं कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एकादशी का कौन सा रखे, दोनों एकादशी रखनी चाहिए। और last but not the least the question आता है कि पूजा किन की करे, तो देखो एकादशी में जो पूजा होता है ना भगवान श्री विष्णु नारायण जी की और माता लक्ष्मी की होती है। और इसके अलावा आपके पास अगर राधा कृष्ण जी है तो आप राधा कृष्ण जी की पूजा करें, लड्डू गोपाल जी है लड्डू गोपाल जी की पूजा करें। भगवान श्री विष्णु नारायण का जो भी स्वरूप आपके पास विराजमान है आप उनके पूजन कर सकते हैं। वैसे हर एक एकादशी में आपको लड्डू गोपाल जी की पूजा तो जरूरी ही करनी चाहिए। निर्जला एकादशी के से आपको अगर व्रत शुरू करना है, इसके ऊपर बहुत सारे डिटेल्स में वीडियो मैं बनाऊंगी, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, आप लोग चैनल पर बने रहिएगा। निर्जला एकादशी का आरंभ 17 जून सुबह चार बजकर फोर्टी थ्री मिनट से हो जाएगा और 18 जून सुबह छः बजकर चौबीस मिनट पे ख़त्म हो जाती है।
इसी तरह से निर्जला एकादशी का उदय तिथि के हिसाब से 18 जून को रखा जाएगा और सुबह सुबह 19 जून के दिन मनाया जाएगा पारण, ठीक है। तो दान पुण्य करके आप पारण कर सकते हैं 19 जून को। समय जो है ना डिटेल्स आप लोगों के साथ आगे चल के भी शेयर करूंगी और हो सके तो इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं डाल दूंगी कि एग्जैक्टली समय क्या है पारण का, और एकादशी आपको 18 जून को उदया तिथि के हिसाब से रखनी है। तो आज के ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को कैसे लगा ज़रूर बताना, और अगर वीडियो से आप लोगों को थोड़ा सा भी उपकार हुआ है, थोड़ा सा भी आप लोगों को फ़ायदा हुआ है तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी भाई बंधुओं को हैप्पी निर्जला एकादशी। और एकादशी की व्रत कौन कौन शुरू कर रहे हैं मुझे कमेंट करके लिखना बिल्कुल ना भूले। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर, हरे कृष्णा, राधे राधे।